आज हम लोग बनाएँगे पनीर सैंडविच एकदम बेकरी स्टाइल में। आप चाहे तो इसको ब्रेकफास्ट में, नहीं तो snacks में और चाहे तो बच्चों को tiffin box में भी दे सकते हैं। बहुत ही जल्दी बन जाते हैं। तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं।
अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक का बटन क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ में इस बेल आइकन को दबाइए जिससे मेरे वीडियो के सारे नोटिफिकेशन आपको मिल जाएँगे।
यहाँ पे हमने 100 ग्राम्स पनीर को ऐसे ग्रेट करके लिया है। आप चाहे तो इसको हाथों से तोड़ के भी ले सकते हैं। और एक बड़ा साइज़ प्याज चॉप्ड, एक ग्रीन कैप्सिकम चॉप्ड, थोड़ा सा ग्रीन चिलीज चॉप्ड और वन टीस्पून लहसुन चॉप्ड। पैन में वन टेबलस्पून ऑयल को हम अच्छे से गर्म कर लेंगे। फिर हम इसके अंदर डाल देंगे लहसुन चॉप्ड और ग्रीन चिलीज चॉप्ड और इसको एक मिनट लो फ्लेम में फ्राई कर लेंगे। उसके बाद दे रहे हैं चॉप्ड प्याज और इसको भी हम लो फ्लेम में तीन से चार मिनट तक अच्छे से फ्राई करते रहेंगे। फिर हम डाल देंगे कैप्सिकम चॉप्ड और इसको एक से डेढ़ मिनट के लिए हम फ्राई कर लेंगे। कैप्सिकम हम पहले नहीं डाल सकते क्योंकि कैप्सिकम बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाता है। तो अब हम इसमें डाल देंगे हम लोगों का ग्रेटेड पनीर और देंगे सॉल्ट टू टेस्ट। फिर हम इसको तीन से चार मिनट लो फ्लेम में अच्छे से फ्राई करते रहेंगे। फ्राई करने के बाद दे रहे हैं one and half tablespoon tomato sauce और two and half tablespoon mayonnaise और देंगे half teaspoon chilli flakes, but ये ऑप्शनल है। मिला लेंगे इसको अच्छे से और एक से दो मिनट के लिए हम इसको लो फ्लेम में चलाते रहेंगे। एकदम लास्ट में हम देंगे one four teaspoon black pepper powder और इसको अच्छे से मिला के हम गैस को ऑफ कर देंगे। तो अभी हम यहाँ पे लिया है फोर स्लाइस्ड वाइट ब्रेड। आप चाहे तो कोई भी ब्रेड यहाँ पे ले सकते हैं और इसके साइड को हम अच्छे से कट कर लेंगे। इसका सिर्फ वाइट पोर्शन हम यूज़ करेंगे यहाँ पे। आप चाहे तो इसका साइड बिना काट के भी आप sandwich को बना सकते हैं। हम ब्रेड के एक साइड में लगा लेंगे थोड़ा सा बटर। मैं यहाँ पे एक चीज़ आपको बता दूं कि अगर आपको बटर पसंद नहीं है तो आप बिना बटर के भी sandwich को टोस्ट कर सकते हैं। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, जो पनीर हम लोगों ने बनाए थे उसको ब्रेड के ऊपर रख के चारों साइड में अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। उसके बाद हम दूसरे ब्रेड के ऊपर भी लगा लेंगे थोड़ा सा बटर और इसको इसके ऊपर ऐसे रख देंगे। गैस में एक तवा हल्का सा गरम करके हम sandwich को उसके ऊपर रख देंगे और जस्ट एक मिनट लो फ्लेम में इसको हल्का सा टोस्ट कर लेंगे। एक मिनट बाद हम इसको पलट देंगे और दूसरे साइड को भी एक मिनट हम लो फ्लेम में टोस्ट कर लेंगे। मैं दोनों साइड को ही यहाँ पे हल्का सा टोस्ट कर रही हूँ। अगर आपको थोड़ा ज़्यादा टोस्ट करना है तो आप कर सकते हैं। तो मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ। देखिए दोनों साइड से ही अच्छे से टोस्ट हो गया है। तो अभी हम इसको तवा से निकाल लेंगे।
सेम प्रोसेस में हम दूसरा sandwich को भी टोस्ट कर लेंगे। आप चाहें तो बिना टोस्ट किए भी sandwich को खा सकते हैं। तो देखिए दोनों sandwich पूरा रेडी है और ये खाने में एकदम बेकरी जैसा होता है। एक बार आप इस प्रोसेस में paneer sandwich को ट्राई करके देखिए, आपको बहुत टेस्टी लगेगा। तो चलिए हम इसको सर्व करने के लिए मिडिल से कट कर लेते हैं। आप इसको ब्रेकफास्ट या snacks में आराम से खा सकते हैं, फटाफट बन जाएगा। और आप चाहे तो बच्चों को tiffin box में भी दे सकते हैं। प्लेटिंग कर लेते हैं इसका। रेसिपी अच्छे लगने से एक लाइक ज़रूर कीजिए और जितना हो सके मेरे रेसिपी को शेयर कीजिए। और प्लीज़ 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 मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।